आईएमडीबी के ऊपर मैंने The Plan Man movie जो है उसकी थोड़ी बहुत उसकी कहानी को पढ़ा था कि भाई इस मूवी के अंदर क्या देखने को मिलने वाला है। ऑब्वियसली आप जिस मूवी को देखने जा रहे हो थोड़ा बहुत तो उसके बारे में पता होना चाहिए ना कि उसकी स्टोरी क्या है। बस मैंने उसकी स्टोरी के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ा आईएमडीबी के ऊपर, बाकी मैंने इसका कोई भी ट्रेलर नहीं देखा था। तो बस आज के हम इस वीडियो में बात करेंगे The Plan Man movie के बारे में, जो एक साउथ Korean Movie है और इसकी जो लेंथ है वो तकरीबन दो घंटे के आसपास रखी गई है। हाँ, आप इसको कहाँ देख सकते हैं, किस ओटीटी प्लेटफॉर्म पे देख सकते हैं, उसको मैं बताऊंगा लास्ट में, क्योंकि आप अभी से ही देख के भाग जाओगे, इस वीडियो को कंप्लीट नहीं करोगे, कोई फायदा नहीं बनेगा वीडियो बनाने का। तो मूवी अच्छी है या बुरी, इसके बारे में तो हम बाद में बात करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम बात कर लेते हैं इस मूवी की कहानी क्या है, क्या हमें इसके अंदर देखने को मिलने वाला है। तो एक व्यक्ति है इस मूवी में जिसका नाम है हान। देखो, जो छोटा सा नाम मुझे लगता है कि हाँ इस नाम को याद कर लो बेटर रहेगा, मैं उसी को याद कर लेता हूँ, वरना साउथ Korean जो एक्टर होते हैं या फिर जो भी इनके अंदर करेक्टर होते हैं उनके जैसे नाम होते हैं टंग ट्विस्टेड। भाई साहब उनको नाम लेने जाओ तो मैं सच कहूंगा ये वीडियो खत्म ही नहीं होगी या फिर वो वीडियो ही नहीं बन पाएगी मुझसे, क्योंकि इतने अजीबोगरीब नाम होते हैं, मुझसे वो बोले नहीं जाएंगे, फिर उनका वो मजाक बनता रहेगा। खैर छोड़ो इसको। हान जो एक लाइब्रेरियन होता है और ये अपनी लाइफ में हर काम जो है वो बड़ी प्लानिंग के साथ करता है। भाई कब कितने बजे उठना है, कितने बजे सोना है, कितने बजे सड़क क्रॉस करनी है, कितने बजे कहां पहुंचना है, हर चीज इसको टाइम पे चाहिए होता है। साथ ही साथ इसको यहाँ पर हर चीज एक पर्टिकुलर जगह पे चाहिए होती है कि भाई कोई भी चीज जो है टेढ़ी क्यों है उसको सीधी रखो, जहां जिसकी जगह है उसको वहीं पर रखो। उसके अलावा इसको हाइजीन की इतनी ज्यादा बीमारी होती है कि हर दो मिनट में अपने हाथ जो वो सैनिटाइज करता रहता है। ये सब चीजें हैं इसकी एक्सेस में होती हैं, ये तीनों चीजें, मतलब टाइम का बड़ा प्लानिंग के साथ चीजें करना, हाइजीन को रखना, साथ ही साथ चीजें जो है अपनी जगह पे सही रखना, ये तीनों चीजें इसके अंदर हद से ज्यादा है। हद से ज्यादा मतलब कि कोई इसके पास बैठना इसको मतलब पसंद नहीं है। ये इसकी सोशल लाइफ जो एक तरीके से खत्म हो चुकी है, इसका कोई दोस्त नहीं है, इस कदर एक तरीके से समझो इसको ये बीमारी है। लेकिन एक दिन जो ये एक ऐसी लड़की से मिलता है जिसका नाम होता है सोजोंग, जो इसकी जस्ट अपोजिट होती है, उसको कुछ भी काम प्लानिंग से नहीं करना। अब जैसे ही इस लड़की से मिलता है तो इसकी लाइफ यानी कि हान की लाइफ जो है वो बड़ी अस्त व्यस्त हो जाती है। अब ये सब चीजें जो है मूवी में दिखाई गई है कि आगे चल के क्या क्या प्रॉब्लम आने वाली होती है या फिर ये अपने आप को कैसे ठीक करेगा, ये सारी चीजें आपको तभी पता चलेंगी जब आप ये मूवी देखोगे। ये हो गई इस मूवी की कहानी। अब बात करते हैं इस मूवी में क्या कमियां हैं और क्या इसमें अच्छाइयां। तो सबसे पहले अच्छी चीजों के बारे में बात करते हैं। देखो, ये मूवी कोई लव स्टोरी मैं नहीं कहूंगा कि आपको इसके अंदर कोई लव स्टोरी आपको देखने को मिलने वाली है। हाँ, थोड़ा बहुत लव स्टोरी का एक पार्ट है, रोमांस का एक पार्ट है, वो लास्ट में आपको थोड़ा बहुत देखने को मिल सकता है। बाकी जो मूवी की कहानी है मुझे वो बहुत ज्यादा पसंद आई है। इसकी कहानी एक ऐसे व्यक्ति के ऊपर जो अपनी लाइफ में सोशल लाइफ से कट चुका है, उसको एक ऐसी प्रॉब्लम है जो हर चीज को वो टाइम पे, हर चीज को वो अपनी जगह पे बहुत ज्यादा हाइजीन से एक ऐसी पर्टिकुलर बीमारी उसको लग चुकी है जिससे उसका कोई दोस्त नहीं है, तो वो उससे कैसे उभर कर सामने आता है। साथ ही साथ लास्ट में एक ऐसा ट्विस्ट भी हमारे सामने रखे रखा गया है जिसको देखकर भाई साहब हम बहुत ज्यादा इमोशनल हो जाते हैं और इस कदर इमोशनल होते हैं कि यार आंखों से पानी आता है। जो हान का जो करेक्टर है यार इतना बढ़िया एक डेवलप किया गया है इस हान करेक्टर को, जिससे आप इससे इतने ज्यादा कनेक्ट हो जाएंगे। जब ये लास्ट में अपनी स्टोरी बताएगा, मैं डेफिनेटली कह सकता हूं कि आप अपने आंसू नहीं रोक पाओगे इसकी कहानी सुनकर। और जब मैंने इसकी कहानी जब आईएमडीबी के ऊपर पढ़ी थी तो मुझे नहीं लगा था कि यार इसके अंदर ऐसी चीजें भी देखने को मिलने वाली है या लास्ट के अंदर हमें ऐसा सरप्राइज भी देखने को मिलने वाला है।
हैं। खैर वो चीजें तो मैं नहीं बता सकता क्योंकि आपको स्पॉइलर मिल जाएगा और मैं नहीं चाहता कि वो आपका इंटरेस्ट वहां पे जाके खराब हो, आपको ऑलरेडी चीजें पता हो फिर आप मतलब उस चीज को एंजॉय नहीं कर पाओगे। बाकी मूवी में कॉमेडी भी है जो काफी अच्छी मैं कह सकता हूँ कि हाँ उसके डायलॉग बहुत ज्यादा अच्छे हैं, आपको डेफिनेटली हंसी आएगी, कई कई जगह पे तो बहुत ज्यादा हंसी आने वाली है। परफॉर्मेंस की बात करूं तो सब कलाकारों ने अपना मैं कह सकता हूं कि हंड्रेड परसेंट दिया है, बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस रही है हर एक कलाकार की अपनी, मतलब बहुत ईमानदारी से उन्होंने अपना काम किया। तो ये हो गई इस मूवी की अच्छी अच्छी बातें। तो क्या मूवी में कोई कमियां नहीं है? तो डेफिनेटली इसके अंदर कुछ कमियां हैं, जैसे कि दो घंटे इसकी लेंथ है तो शुरू से लेकर आखिर तक डेफिनेटली मेकर्स ने कोशिश की है कि आप इस मूवी से कनेक्ट रहें, लेकिन कहीं कहीं जगह पे आपका इंटरेस्ट टूटता है। परफॉर्मेंस में परफॉर्मेंस तो काफी डेफिनेटली सबकी बढ़िया, लेकिन एक जो होता है ना करेक्टर डेवलपमेंट, जो सो जोंग एक लेडी का करेक्टर है, मुझे लगता है कि यार उसके ऊपर थोड़ा और फोकस किया जाना चाहिए था, वो अगर हमारे सामने थोड़ा और बढ़िया तरीके से रिप्रेजेंट करते तो डेफिनेटली मजा आता। इसके अलावा जो हिंदी डबिंग है मूवी की वो मुझे उतनी खास पसंद नहीं आई, क्योंकि आप देखेंगे कि लिपसिंग पहले हो रही है, आवाज बाद में आ रही है, तो ये सब चीजें प्रॉब्लम, मतलब उनकी लिपसिंग पे वो सब चीजें मतलब सूट नहीं कर रही थी, तो वो एक मुझे कमी लगी यहाँ पर। बाकी मेरी तरफ से तो देखो इस मूवी को मैं देना चाहूंगा 7.5 आउट ऑफ 10। अगर आप लोगों ने मूवी देखी तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को मूवी कैसी लगी। अगर नहीं देखी है और देखना चाह रहे हो तो अमेज़न के ओटीटी प्लेटफॉर्म पे जाकर आप इसको देख सकते हो, हिंदी में है, वल्गर कोई सीन नहीं है, लास्ट क्या एक किसिंग सीन छोड़कर मतलब आप उसको समझ सकते हो कैसे भी लेना है। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।